हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार पुनः स्वागत है आप सभी लोगों का अपने YouTube channel Avyan biology classes में। इस समय हम लोग पढ़ रहे हैं inflorescence और inflorescence का आज ये दूसरा पार्ट है। इसके पहले हम लोग पढ़ चुके हैं racemose टाइप ऑफ inflorescence. तो आज हम लोग देखेंगे cymose टाइप। कल आपने racemose जो पढ़ा था उसमें ये देखा था कि जो पुष्पाक्ष होता है या जो पेडंकल होता है उसकी जो ग्रोथ होती है वो इंडिफिनिट होती है। लेकिन यहाँ पर देखिए जो cymose टाइप का inflorescence है इसमें क्या है कि the inflorescence axis terminates in a flower, मतलब जैसे ही शीर्ष पर एक फ्लावर बन जाता है वहीं पर पेडंकल की ग्रोथ रुक जाती है, उसके बगल से कलिकाएं निकलती हैं और वहाँ से फिर फ्लावर बनते हैं। इसका मतलब होगा कि जो पहले बना हुआ फ्लावर है या जो बड़ा फ्लावर है वो ऊपर बनेगा और जो छोटे फ्लावर होते हैं, जो नए फ्लावर्स बनते हैं वो नीचे बनते हैं। तो इस कंडीशन को हम कहते हैं बेसीपेटल सक्सेशन। तो ये इसके पहले आपने पढ़ा था जो racemose, वहाँ पर जो फ्लावर बनते हैं वो एक्रोपिटल सक्सेशन में बनते हैं, जबकि cymose में जो फ्लावर बनते हैं वो बेसीपेटल सक्सेशन में बनते हैं। इसका मतलब यहाँ पर ये है कि जैसे ये ब्रांच है, इस पर अगर यहाँ पर एक पुष्प बन गई तो इस ब्रांच की वृद्धि यहीं पर रुक जाती है। अब इसके आगे ये ब्रांच वृद्धि नहीं करेगी, बल्कि इसके नीचे यहाँ पर ब्रांच निकलेगा, यहाँ पर फूल लगेंगे, फिर यहाँ नीचे और निकलेगा ब्रांच तो यहाँ पर फूल लगेंगे। इसका मतलब है कि जो पहले बना हुआ पुष्प है वो सबसे टर्मिनल पोजीशन पर बनता है, वो बड़ा होता है, और जो छोटे पुष्प होते हैं वो बाद में बनते हैं, वो जो बगल में कलिकाएं निकलती हैं उन पर बनते हैं। तो इसी को हम कहते हैं ससीमाक्षी पुष्पक्रम, मतलब इसके वृद्धि की एक सीमा है कि यहाँ पर फ्लावर बन गया तो इससे ज़्यादा ये वृद्धि नहीं करेगा, अब जो भी फ्लावर बनेंगे वो उसके नीचे ही बनते हैं। तो इस प्रकार से ससीमाक्षी पुष्पक्रम में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर बेसी पेटल सक्सेशन होता है, मतलब कि यहाँ पर बेस की तरफ नीचे की तरफ नए पुष्प बनते हैं और यहाँ पर जो टर्मिनल पोजीशन होता है वहाँ पर पुराने पुष्प बनते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो cymose टाइप का inflorescence होता है ये कई प्रकार का होता है। इसमें से पहला है यूनिपेरस और monochasial cyme, जिसे एकल शाखी ससीमाक्ष कहते हैं। इसमें क्या है, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ऊपर करते हैं, यहाँ पर लिखा है कि यूनिपेरस में the main axis ends in a flower and only one branch arise laterally, it is of two types. इसका मतलब है कि एक ब्रांच यहाँ पर जो मेन एक्सिस होता है वो एक फ्लावर के साथ ही समाप्त हो जाता है। अब इसके बगल से केवल एक ही ब्रांच निकलती है जिस पर फ्लावर्स व्यवस्थित होते हैं। तो ये यहाँ पर दो प्रकार की हो सकती है, या तो फिर ये स्कॉर्पियाइड होगा और दूसरा या फिर ये helicoid होगा। स्कॉर्पियाइड कंडीशन में क्या है कि successive flowers are produced alternately in a zig zag fashion. जैसे यहाँ पर अभी आप फिगर के माध्यम से देखेंगे इसको कि यहाँ पर ये ब्रांच है, यहाँ पर फ्लावर बना मेन एक्सिस, तो इसकी वृद्धि रुक जाती है। अब अगली बार यहाँ पर जो फ्लावर्स बनते हैं वो ऐसे यहाँ पर बगल में कलिकाएँ निकलेंगी, यहाँ पर बनेगा। फिर अगली बार जो फ्लावर बनेगा वो यहाँ से कलिकाएँ निकलेंगी, यहाँ पर बनेगा। तो इसी को जिग जैग मोशन कहा जाता है। आगे फिगर बना हुआ है, अभी ये समझ में आ जाएगा फिगर से। इसके बाद दूसरा यहाँ पर देखिए है helicoid cyme. Helicoid cyme में क्या है कि successive flowers are produced on the same side. यहाँ पर जो फ्लावर्स बनते हैं वो सेम साइड में बनते हैं, इसके अपोजिट साइड में इसका जो ब्रैक्ट है वो बनता है। तो यहाँ पर देखिए स्कॉर्पियाइड का एग्जाम्पल है कॉटन, जिसे आप रुई कहते हैं, रेननकुलस हो गया, ड्रोसेरा हो गया, इसमें स्कॉर्पियाइड साइम बनता है। जबकि जो आपका helicoid cyme है ये देखने को मिलता है सोलेनम नाइग्रम, जिसे हम मकोए के नाम से जानते हैं। इसके बाद दूसरा है बाईपेरस, या इसी को कहते हैं डाइकैजियल साइम। बाईपेरस हमें देखने को मिलता है यहाँ पर देखिए जैस्मिन, चमेली में, टीक जिसका <coughs> बोटेनिकल नेम टेक्टोना ग्रैंडिस होता है, इक्सोरा हो गया, निक्थेंथस हो गया, तो इसमें हमें देखने को मिलता है बाईपेरस साइम। अभी फिगर के माध्यम से इसको समझा देते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है हमारा, चलिए यहाँ पर देखिए फिगर बना हुआ है। इसमें क्या है कि पहला helicoid है। Helicoid में आपने पढ़ा कि जो मेन एक्सिस थी ये तो यहाँ फ्लावर बनने के साथ ही समाप्त हो गई, बाकी जो फ्लावर सब बनेंगे वो एक ही साइड में बनेंगे। यहाँ पर देखिए एक फ्लावर बना है, यहाँ पर बना है, यहाँ पर बना है, यहाँ पर, मतलब जो ब्रांचिंग होती है वो एक ही साइड में होती है।
दूसरे साइड में इन फ्लावर के ब्रैक्ट निकले हुए होते हैं। यहाँ पर देखिए ये सब ब्रैक्ट दिख रहे हैं। तो इस प्रकार के अरेंजमेंट को helicoid कहते हैं, helicoid cyme कहलाता है। और scorpioid में क्या है कि जैसे यहाँ पर देखिए फ्लावर बना तो ये इंड समाप्त हो गई, दूसरी बार अब इधर को फ्लावर बनेगा, फिर तीसरी बार इधर फ्लावर बनता है, फिर चौथी बार इधर बनता है, फिर पांचवी बार इधर बनता है, तो यही क्रम निरंतर चलता रहता है। तो इसे हम कहते हैं scorpioid कंडीशन। तो यहाँ पर देखिए एक बार में केवल एक ब्रांच निकल रही है, चाहे इधर से निकले या फिर उधर से निकले। तो ये आपका हो जाएगा monochasial cyme के एग्जाम्पल हो जाएंगे helicoid और scorpioid. यहाँ पर जो बाईपेरस साइम अभी आपने पढ़ा कि यहाँ पर देखिए जो मेन एक्सिस है वो तो एक फ्लावर के साथ समाप्त हो गई। जैसे ही यहाँ पर एक फ्लावर बना तुरंत बगल में यहाँ पर दो कलिकाएं निकल जाएंगी और दोनों पर फ्लावर बनेंगे तो ये दोनों समाप्त हो जाएंगी। फिर इसके बगल में तुरंत दो और निकल जाएंगी तो यहाँ पर फ्लावर बनेंगे तो ये दोनों भी समाप्त हो जाएंगी। अब आगे जहाँ ये फ्लावर बना है तो फिर यहाँ से निकलेगा, ये समाप्त हो जाएगी। तो यही क्रम यहाँ पर निरंतर चलता रहता। मतलब जैसे ही फ्लावर बन के मेन एक्सिस समाप्त होती है तुरंत उसके साइड से दोनों साइड से एक एक कलिकाएँ युग्म में डेवलप हो जाती हैं। तो इसी को हम कहते हैं बाईपेरस साइम। तो बाईपेरस साइम भी आपने देख लिया, मोनोपेरस साइम भी देख लिया। तो मोनोपेरस में दो आपने देखा, helicoid और scorpioid. इसके बाद यहाँ पर देखिए आगे चलते हैं, यहाँ पर देखिए मल्टीपेरस, जैसे यहाँ पर बाईपेरस था वैसे यहाँ पर मल्टीपेरस होता। मल्टीपेरस में क्या है कि जब मेन एक्सिस यहाँ पे निकला, यहाँ पर फ्लावर बना तो मेन एक्सिस तो समाप्त हो गई, इसके अगल बगल से बाईपेरस में दो निकलता था, लेकिन मल्टीपेरस में ढेर सारे ऐसे निकल जाते हैं, पूरा एक गुच्छा टाइप का बन जाता है। जैसे आपने कैलोट्रापिस में देखा होगा, मदार जिसे कहते हैं, तो उसमें जो फूल होते हैं वो काफ़ी गुच्छे में अरेंज होते हैं। तो मल्टीपेरस साइम का बेस्ट एग्जाम्पल आपका है कैलोट्रापिस प्रोसेरा, जिसे हम मदार के नाम से जानते हैं। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। मोनोपेरस में क्या है कि जैसे ही मेन एक्सिस समाप्त हुआ फ्लावर में तो बगल से केवल एक कलिका निकलती थी। ये दो प्रकार की थी, अगर एक ही साइड से निकलता है तो helicoid होगा, अगर बारी बारी से दोनों साइड से निकलते जाते हैं तो वो scorpioid होगा। इसके बाद बाइकैजियल साइम आपने पढ़ा, उसमें क्या है कि जैसे ही मेन कलिका पुष्प में समाप्त हो, मेन एक्सिस पुष्प में समाप्त होता है, तुरंत बगल से दोनों साइड से एक एक निकल जाती है। और मल्टीपेरस में क्या है कि जैसे ही मेन एक्सिस यहाँ पर एक फ्लावर में समाप्त हो रहा है, अगल बगल से ढेर सारी कलिकाएं डेवलप हो जाती हैं और पूरा एक गुच्छा बन जाता है। तो उम्मीद है यहाँ पर ये समझ में आ गया होगा। इसके एग्जाम्पल ही पूछे जाते हैं परीक्षाओं में कि इसका एग्जाम्पल क्या है। इसके बाद देखिए अगला है हमारा यहाँ पर स्पेशल inflorescence, कुछ विशेष प्रकार के पुष्पक्रम पाए जाते हैं जो कि ना कि तो racemose की तरह होते हैं ना cymose की तरह होते हैं, तो उन्हीं को कहा जाता है स्पेशल टाइप ऑफ inflorescence. इसमें जो पहला है वो है cyathium. देखिए ये इम्पॉर्टेंट है, cyathium पूछा जाता है कि cyathium पुष्पक्रम किसमें देखने को मिलता है। तो पहले तो हम एग्जाम्पल ये देख लेते हैं यूफोर्बिया। यूफोर्बिएसी फैमिली का ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि यूफोर्बिएसी फैमिली के ज़्यादातर प्लांट में ये cyathium पुष्पक्रम हमें देखने को मिलता है। जेट्रोफा, जेट्रोफा जिससे बायोडीजल प्राप्त किया जाता है उसमें भी हमें cyathium पुष्पक्रम देखने को मिलता है। तो चलिए देखते हैं cyathium पुष्पक्रम में क्या है। It consist of a single central female flower. इसमें सेंटर में एक सिंगल फीमेल फ्लावर होती है जो कि बड़ी सी होती है और उसके चारों तरफ मेल फ्लावर्स जो हैं ये पूरा घेरा सा बनाए रहते हैं। तो जो फीमेल फ्लावर होती है उसकी जो पेडिसिल होती है काफ़ी लंबी होती है, मतलब फीमेल फ्लावर बड़ा दिखता है, और जो मेल फ्लावर यहाँ पर इसको घेरे रहते हैं वो थोड़ा सा छोटे होते हैं, वही यहाँ पे लिखा है। और इसके चारों तरफ यहाँ पर देखिए जो फीमेल फ्लावर है इसके चारों तरफ मेल फ्लावर इसको घेरे रहते हैं और यह पुष्पक्रम जो है वो एक कप शेप के इन्वोल्यूकर से ढका हुआ होता है। ऐसे इसके चारों तरफ एक कप शेप संरचना बन जाती है जिससे ये ढका होता है, तो इसीलिए इसे कटोरिया पुष्पक्रम भी कहते हैं। cyathium को हिंदी में कटोरिया पुष्पक्रम इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये ब्रैक्ट के एक इन्वोल्यूकर से ढका हुआ होता है जिसमें हनी ग्लैंड्स पाई जाती हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि यूफोर्बिएसी फैमिली में कौन सा पुष्पक्रम साधारण तौर पर देखने को मिलता है, तो वो cyathium पुष्पक्रम हो जाएगा। एग्जाम्पल आपका यूफोर्बिया और जेट्रोफा हो जाएगा। तो ये cyathium काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा कि ये किस फैमिली में पाया जाता है या किस प्लांट में देखने को मिलता है। आगे इसका फिगर लगा है, अभी फिगर भी आपको दिखाएंगे, पहले पढ़ लेते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरा वाला है hypanthodium. Hypanthodium में क्या है कि the inflorescence axis becomes fleshy. यहाँ पर जो पुष्पक्रम का एक्सिस है वो फ्लेसी हो जाता है, मतलब गूदेदार हो जाता है, एंड पियर शेप्ड और नाशपाती के आकार का हो जाता है, विथ ए हालो कैविटी। इसमें एक कैविटी बन जाती है अंदर की तरफ और फीमेल फ्लावर जो होते हैं वो बेस की तरफ होते हैं। ये पॉइंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि hypanthodium में जो फीमेल फ्लावर्स होते हैं वो बेस की तरफ होते हैं और जो मेल फ्लावर होते हैं वो जो ओपनिंग होती है उसके आसपास में पाए जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा फाइकस स्पीसीज, अंजीर हुआ, पीपल हुआ, इसी प्रकार से आपने सुना होगा गूलर, फाइकस स्पीसीज में गूलर है, तो गूलर में आप देखते हैं, कहते हैं कि इसमें फूल नहीं लगता। वास्तव में इसका जो फूल होता है वो एक कवर से ढका हुआ होता है और इसके जो पार्ट्स होते हैं, फ्लावर पार्ट्स होते हैं, वो अंदर की तरफ होते हैं। तो ओपनिंग जहाँ पर इसका मुंह खुलता है वहाँ पर मेल फ्लावर्स होते हैं और इसके जो फीमेल फ्लावर्स होते हैं वो बेस की तरफ पाए जाते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि hypanthodium पुष्पक्रम हमें किस में देखने को मिलता है। तो जो फाइकस की प्रजातियां हैं, अंजीर हुआ, पीपल हुआ, बरगद हुआ, तो इन सब में हमें देखने को मिलता है hypanthodium पुष्पक्रम। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा verticillaster, जिसे कूट चक्रक कहा जाता है। मतलब इसमें जो चक्र बनते हैं वो फॉल्स बनते हैं। यहाँ पर देखिए verticillaster, कूट चक्रक कहा जाता है हिंदी में। एक कंडेंस्ड फॉर्म ऑफ cymose, जो cymose आपने पढ़ा है, racemose के बाद जो cymose आपने पढ़ा था कि यहाँ पर बाईपेरस और मल्टीपेरस पढ़ा था, तो वहाँ पर जो चक्र बनता है यहाँ पर दोनों साइड में बनता है, अपोजिट साइड में दोनों साइड में बनता है। तो verticillaster का बेस्ट एग्जांपल आपका है तुलसी और सैल्विया, जो लैबिएटी फैमिली है जिसमें तुलसी रखी गई है, उसका ये एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। अभी आपको फिगर के माध्यम से ये समझ में आ जाएगा कि verticillaster क्या होता है। यहाँ पर देखिए फिगर लगा हुआ है। पहला है जो आपने cyathium पढ़ा था, कटोरिया पुष्पक्रम, उसमें क्या है कि एक यहाँ पर देखिए बड़ा सा फीमेल फ्लावर होता है, उसके चारों तरफ जो घेरे हुए यहाँ पर होते हैं वो मेल फ्लावर्स होते हैं, और यहाँ पर चारों तरफ एक जो ब्रैक्ट होते हैं उसका बना हुआ यहाँ पर एक कवर हो जाता है जिसमें नेक्टर ग्लैंड या मकरंद ग्रंथियाँ पाई जाती हैं। तो ये cyathium हो गया, जो अभी आपने पढ़ा कि फीमेल फ्लावर बीच में होता है, इसका पेडिसिल काफ़ी लंबा होता है, जो मेल फ्लावर्स होते हुए चारों तरफ से इसे घेरे रहते हैं। तो ये आपका हो गया cyathium या कटोरिया, जो कि यूफोरबिएसी फैमिली में देखने को मिलता है। इसके बाद नेक्स्ट फिगर जो यहाँ पर लगा हुआ है ये देखिए verticillaster का है, जो कि आपको तुलसी में देखने को मिलता है। तो तुलसी में क्या है कि यहाँ पर जैसे मेन एक्सिस है, ये एक फ्लावर के साथ ही समाप्त हुआ, तो इसके अगल-बगल से शाखाएं निकाल कर निकल करके एक चक्र बना लेती हैं। इधर भी दूसरे साइड में भी सेम कंडीशन होती है, यहाँ पर भी एक फ्लावर के साथ ही मेन एक्सिस समाप्त हो जाता है, तो अगल-बगल से यहाँ पर कलिकाएं निकल करके पूरा एक गुच्छा बना लेती हैं। लेकिन जब आप cymose पढ़ रहे थे तो वहाँ पर एक ही साइड में फ्लावर निकलता था और गुच्छे बनते थे। verticillaster में क्या है कि दोनों साइड में ये क्रम चलता रहता है, तो इसी को हम कूट चक्र या कूट चक्र बोलते हैं। तो जो आसमम सैंक्टम आपकी है, तुलसी है या लैबिएटी फैमिली है, उसमें हमें verticillaster टाइप का पुष्पक्रम देखने को मिल जाता है।
इसके बाद देखिए यहाँ पर एक फिगर और लगा होगा, ये है, ये देखिए hypanthodium गूलर का फूल यहाँ पर लगा, गूलर का hypanthodium, मादा पुष्पक, बंद पुष्पक और नर पुष्पक। इसमें तीन टाइप के फ्लावर आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर देखिए मेल फ्लावर्स हो गए और यहाँ पर फीमेल फ्लावर्स और जो आपके स्टेराइल फ्लावर्स होते हैं। तो यहाँ पर देखिए जहाँ पर ओपनिंग होती है वहाँ पर मेल फ्लावर्स पाए जाते हैं, बेस की तरफ यहाँ पर इसके फीमेल फ्लावर्स पाए जाते हैं और बीच में यहाँ पर इसके जो न्यूट्रल फ्लावर्स होते हैं या स्टेराइल फ्लावर्स होते हैं वो देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर तीनों जो स्पेशल टाइप है, एक आपका cyathium हो गया, एक hypanthodium हो गया और एक verticillaster हो गया। ये परीक्षाओं में घुमा फिरा कर पूछे जाते हैं कि किन प्लांटों में पाया जाता है या किस फैमिली में पाया जाता है। तो जैसे cyathium आपने पढ़ा यूफोरबिएसी फैमिली आपका हो जाता है, verticillaster आपने पढ़ा ये लैबिएटी फैमिली हो जाता है और ये जो आपने hypanthodium पढ़ा ये आपकी फाइकस स्पीसीज हो जाती है। तो इस प्रकार से inflorescence हमारा समाप्त हुआ। इसके बाद अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे फ्लावर के पार्ट्स के बारे में। इसके बाद फ्लावर पार्ट्स पूरी तरह से कंप्लीट करने के बाद हम लोग फैमिली की तरफ चलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए। धन्यवाद।